नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं नरेश कौशल, दैनिक अर्थ प्रकाश मीडिया ग्रुप की ओर से आज बिहार पर चर्चा करने के लिए आपके समक्ष पेश हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि पहले चरण के जो मतदान है बिहार में, उसमें करीब करीब एक सप्ताह का वक्त रह गया है। तो आज हम वहाँ के राजनीतिक जो परिदृश्य है उस पर एक दृष्टि डालेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि दो गठबंधन, एक महागठबंधन कहते हैं और एक जनता दल यूनाइटेड, और दूसरी तरफ जो है राष्ट्रीय जो जनतांत्रिक जो पार्टी है, यानी कि राजद, राष्ट्रीय जनता दल, लालू प्रसाद यादव की पार्टी है। ये दोनों पार्टियों के साथ जो नीतीश कुमार के साथ उनकी पार्टी जो है उनके साथ भारतीय जनता पार्टी प्रमुख रूप से है, और दूसरी तरफ कुछ पार्टियां यानी कि तेजस्वी यादव और उनके साथ congress और कुछ छोटी पार्टियां, प्रादेशिक स्तर की पार्टियां या वामपंथी पार्टियां उनके साथ शामिल हैं। भले ही जो देखने में दो ये पार्टियों का गठबंधन जो आपस में महायुद्ध हो रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की एक तमन्ना जो है वो भीतर ही भीतर जो है वो कुलबुलाती हुई जरूर दिखाई देती है। भारतीय जनता पार्टी की यह तमन्ना है पाटल पाटलिपुत्र की धरा पर भगवा फहराने की। मौजूदा चुनाव इस धरती पर वोटों के ऐसे बीज बीजने की है। भारतीय जनता पार्टी की इस चुनाव में गठबंधन के साथ जरूर है, लेकिन ऐसे बीज बीजने की तमन्ना है कि उसकी जो बीज हैं, उसकी जो कूटनीतिक सियासत की खाद है, वो पड़ने पर कम से कम आने वाले पाँच साल के बाद उसके जो वो फल चख सके, यानी कि सत्ता का स्वाद चख सके। यहाँ एक बात यह भी उल्लेखनीय है कि बिहार देश का एकमात्र ऐसा हिंदी भाषी राज्य बचा है जहाँ पे मोदी के अश्वमेध का घोड़ा जो है वो अपना परचम नहीं लहरा पाया। यह सर्वविदित है कि उत्तर प्रदेश के बाद बिहार भी देश में तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य होने के कारण दिल्ली के लाल किले को जीतने के लिए इन राज्यों का महत्व सर्वाधिक बढ़ जाता है। भारतीय जनता पार्टी की इस तीव्र इच्छा के संकेत उसकी कुछ मूक पेशबंदियों से भी साफ झलकता है, जो ऊपर की तमन्ना है जो मैंने अभी जिक्र किया। बिहार से पनपी रामविलास पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी आज भी केंद्र की गठबंधन सरकार में निरंतर साझेदार बनी हुई है, जबकि लोजपा के यानी कि लोकतांत्रिक जनशक्ति पार्टी जो है उसके अध्यक्ष चिराग पासवान बिहार में अपना ही झंडा लिए घूम रहे हैं, अलग मोर्चा बनाया हुआ है। लेकिन एक बात बड़ी मज़ेदार है कि नरेंद्र मोदी को वो अपना आदर्श नेता मानते हैं और सार्वजनिक सभाओं में भी वो ये बात कहते हैं कि चुनाव के बाद हम भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर चुनाव सरकार बना सकते हैं। यहाँ पे स्मरण करा दें कि लोक जनशक्ति पार्टी केंद्र में तो है ही, आज भी सरकार के साथ है, लेकिन राज्य में जो है उन्होंने विद्रोह कर दिया नीतीश कुमार के खिलाफ चिराग पासवान ने। और यहाँ ये भी उल्लेखनीय है कि इसके जो संस्थापक हैं तो, तो उनकी जो है पासवान जो हैं उनका देहांत हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, इसके कई तथाकथित असंतुष्ट नेता, यह कहिए कि असंतुष्ट बन गए देखने के लिए, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से विद्रोह किया है बीचों बीच और लोजपा यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी में आकर, और कुछ राजनीतिक प्रेक्षकों तो ये भी मानना है कि ये सब नाटकीय घटनाक्रम जो है इसकी पटकथा जो है वो भारतीय जनता पार्टी या आर एस एस के शीर्षस्थ नेताओं द्वारा ही घड़ी गई है या लिखी गई है। इन प्रेक्षकों का तो यहाँ तक मत है कि भाजपा जैसी अनुशासित पार्टी के कई महत्वपूर्ण नेताओं का इतनी स्वच्छंदता और निडरता से पार्टी के ही विरुद्ध डट जाना क्या किसी के गले उतर सकता है? ये उनका तर्कपूर्ण प्रश्न है। कहने का अभिप्राय ये कि उनका अंदेशा है कि लोक जनशक्ति पार्टी के साथ जो bjp के लोग गए हैं वो लोक जनशक्ति पार्टी को ताकत देना चाहते हैं और उधर लोक जनशक्ति पार्टी के कई उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ इलेक्शन भी लड़ रहे हैं। तो राजनीतिक प्रेक्षकों का ये मानना है कि अंदर खाते भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि जो जदयू है, जो यानी कि नीतीश कुमार की पार्टी है, वो कमज़ोर हो जाए और खुद भारतीय जनता पार्टी जो है वो सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर कर सामने आ जाए। राजनीतिक पंडित भाजपा की इस दोहरी आशंका को पुष्ट करते हुए महाराष्ट्र और पंजाब का भी एग्जाम्पल देते हैं, एक उदाहरण देते हैं। पंजाब में जैसा कि आप जानते हैं हरसिमरत कौर ने इस्तीफ़ा दी है केंद्रीय मंत्रिमंडल से, और वो इस्तीफ़ा कृषि सुधार विधेयक जो कानून बने हैं उनके खिलाफ दिया है। और उधर पंजाब में आर एस एस पहले ही अपनी जो ज़मीन है वो पहले से तैयार कर रही थी।
और अब भारतीय जनता पार्टी जो है पंजाब में पूर्ण रूप में सक्रिय है और शिरोमणि अकाली दल का जो राजनीतिक कद है उसको कम करने के लिए जो है वो सक्रियता से भारतीय जनता पार्टी पंजाब में भी लगी हुई है। अकाली दल का कमज़ोर करके वो चाहती भारतीय जनता पार्टी है कि पंजाब में वो या तो अपने बलबूते पर अगली सरकार बनाए या जिस भी पार्टी के साथ उसका गठबंधन हो वो प्रमुखता से अपना जो है उसकी अपनी शर्तों पर वो सरकार बन सके। तो ऐसा समझा जाता है कि भाजपा उत्तर भारत के इस जो सीमांत राज्य है उसमें अपनी जड़ों को जमाना सियासी तौर पर ज़रूरी समझती है। अब लीजिए महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का पिछले वर्ष से चल रहा राजनीतिक घटनाक्रम भी भाजपा की जो सियासी लालसा की पुष्टि करता दिखाई देता है। पिछले चुनाव में भाजपा एक बार पुनः महाराष्ट्र में अपना मुख्यमंत्री स्थापित करके शिवसेना के साथ अपनी शर्तों पर गठबंधन सरकार चलाने पर बजित थी। जैसा कि आप सभी जानते हैं नाटकीय परिस्थितियां जो रही हैं पिछले दिनों में। ये बात दीगर है कि वहाँ पे शरद पवार जैसे दिग्गज सियासतदान नेता थे जिन्होंने congress के सहयोग से या दूसरी कुछ लोगों के सहयोग से जो है भारतीय जनता पार्टी का सपना जो महाराष्ट्र में सरकार बनाने का था उसको चूर कर दिया और शिवसेना और congress और राष्ट्रीय congress की सरकार वहाँ पे स्थापित हो गई। अब हम आगे बात करते हैं। एक दृष्टि हम जो है प्रदेश पर तथा इसके विभिन्न दलों और नेताओं की जो सियासी जो उनकी सियासी कद है उनके या कहिए उनकी हैसियत है, एक दृष्टि हम अब उन पे भी डालते हैं। कितने अफसोस की बात है कि जयप्रकाश नारायण के आंदोलन से निकले लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार, इन दोनों ने बिहार पे पंद्रह पंद्रह साल तक शासित किया, लेकिन प्रदेश आज भी बीमार राज्यों की श्रेणी में आता है। बिहार की बारह करोड़ की जनसंख्या में नौ करोड़ के करीब मतदाता हैं। यहाँ राजनीतिक तौर पर महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इसमें करीब साठ प्रतिशत मतदाता जो हैं वो पैंतीस वर्ष से कम आयु के हैं। इससे पैंतीस वर्ष से कम आयु का जो विषय है इसकी हम आगे जाके फिर से चर्चा भी करेंगे। और यहाँ पे यह भी बता दें कि प्रदेश की अस्सी प्रतिशत आबादी जो है वो गांव में बसती है और गांवों में जो गरीबी रेखा के नीचे जो लोगों की जो संख्या है वो भी पचास प्रतिशत के बराबर है।
यहाँ एक बात और स्मरण कराना जरूरी है कि दो हज़ार दस में नीतीश कुमार ने सुशासन बाबू की भूमिका निभाते हुए लालू के कथित जंगल राज से बिहार को मुक्त कराकर भाजपा और जनता दल यूनाइटेड गठबंधन को भारी मत से जीत दिलाई थी। उस वक्त उनको सुशासन सुशासन बाबू कहा जाता था। वो इसलिए क्योंकि लालू प्रसाद यादव की जो कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ थी, जो कुछ कथित घोटले घटले थे घोटाले थे, तो उनको लेकर जो है उनकी छवि जो है सुशासन बाबू की बन गई थी। आज नीतीश की धर्मनिरपेक्षता की जो छवि है उसको ठेस लगी है और वे सुशासन बाबू भी जो हैं वो भी नहीं कहे जाते आज के दिन। इस चुनाव में वह मुख्यमंत्री पद के दावेदार जरूर हैं, मगर गठबंधन के आका मोदी हैं। उत्तर प्रदेश की तर्ज पर बिहार में भी भाजपा विकासशील इंसान पार्टी के स्वयंभू मल्लाह नेता मुकेश सहनी जैसे छिट छिटपुट जो दलित नेता हैं उनका ध्रुवीकरण करके उत्तर प्रदेश की भांति वो ओबीसी ओबीसी के जो मोदी हैं वो खुद ओबीसी से हैं, ये नारे देकर वो दो छोटी पार्टियां हैं उनको साथ जोड़ के जो ओबीसी हैं या दलित पार्टियां हैं उनको जोड़कर सत्ता आन सत्ता में आने की जो है वो प्रयास में भाजपा भाजपा है। उधर congress व कुछ अन्य प्रादेशिक व वामपंथी दलों को लेकर राष्ट्रीय जनता दल के नेता जो तेजस्वी यादव इकतीस वर्ष की आयु में भी बहुत परिपक्वता से चुनाव प्रचार का संचालन कर रहे हैं। पार्टी के भीतर अब उनका कोई प्रतिद्वंद्वी नहीं है, जैसे कि उनका भाई पहले कुछ ऐसी गफलत कर रहा था, अब ऐसी कोई बात नहीं है। कुछ उनके रिलेटिव्स थे, अब ऐसी कोई बात पार्टी में नहीं है। जैसे कि हमने शुरू में बताया था कि बिहार में साठ प्रतिशत जो मतदाता हैं उनकी आयु पैंतीस वर्ष से कम है। बिहार भयंकर बेरोजगारी से जूझ रहा है। युवा वर्ग में बेचैनी फैलना जो है ऐसे हालात में स्वाभाविक है। धरातल पर प्रचार के अगर परिदृश्य देखें तो ऐसा लगता है कि युवा वर्ग भारी तादाद में और जोश में जो है वो महागठबंधन के उत्साही युवा नेता जो हैं तेजस्वी यादव, वो उनके साथ या उनकी ओर आकर्षित होता दिखाई दे रहा है। मगर ये भीड़ और ये जोश तेजस्वी यादव के पक्ष में वोटों के रूप में कितना परिवर्तित हो पाएगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बहरहाल आज की घड़ी में भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड जो गठबंधन है इनका, वो कुछ बढ़त पर जरूर दिखाई दे रहा है, बशर्ते भाजपा दिल जान से नीतीश और उनकी पार्टी के लिए भी मेहनत करे।
ये जो आ, मैं बात बड़े अर्थपूर्ण ढंग से कह रहा हूँ, क्योंकि अगर भाजपा स्वयं सरकार बनाने में निर्णायक भूमिका निभाने के लिए सबसे बड़ी पार्टी बनने की नीयत रखती है या सपना संजोती है कि मैं सबसे बड़ी पार्टी बन जाऊं, तो इसका मतलब होगा कि वो नीतीश को भीतर खाते से, चाहे वो चिराग पासवान के जरिए या किसी और जरिए से कमज़ोर करने की कोशिश करें। अगर ऐसी नीयत से वो करते हैं तो भले पार्टी वो बड़ी बन जाए, लेकिन सरकार बनाने के मामले में ये एक जोखिम भरा कदम भी साबित हो सकता है। तो ये थी हमारी बिहार के बारे में आज की राजनीतिक समीक्षा। फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूलें।